नमस्ते दोस्तों और स्वागत है HindiMindBytes पर। आज हम एक प्रेरणादायक बुक का रिव्यू करने वाले हैं जिसका नाम है mind management not time management, productivity when creativity matters, जिसे डेविड कडावी ने लिखा है। इस चैनल पर हमारा मकसद है कि हम वैल्यूएबल जानकारी को पूरी दुनिया में फैलाएं। हम आपको ऐसा कंटेंट देना चाहते हैं जो आप अपने रोज़मर्रा के काम करते हुए या रिलैक्स करते हुए सुन सकें और कुछ नया सीख सकें। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। कोई भी राशि जो आप चुने हमारे लिए हेल्पफुल है ताकि हम आपको इसी तरह का मूल्यवान कंटेंट पहुंचा सकें। इसके अलावा अगर आप इस बुक की एक कॉपी रखना चाहते हैं तो आप इसे अमेजन और फ्लिपकार्ट से भी खरीद सकते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें। इस वीडियो को लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें और अपने विचार कमेंट्स में बताएं। आपका समर्थन हमें आगे बढ़ने के लिए मोटिवेट करता है। तो चलिए शुरू करते हैं mind management not time management की यात्रा और जानते हैं कैसे हम अपने माइंड को मैनेज कर प्रोडक्टिविटी को बूस्ट कर सकते हैं। चैप्टर एक, टाइम मैनेजमेंट की समस्या। ठीक है दोस्तों, आइए mind management not time management के पहले चैप्टर से शुरू करते हैं, जहां डेविड कडावी बताते हैं कि पारंपरिक टाइम मैनेजमेंट तकनीकें क्रिएटिव काम के लिए क्यों इफेक्टिव नहीं होती हैं। हमें हमेशा यही सजेशन दी जाती है कि समय को बेहतर ढंग से मैनेज करो ताकि प्रोडक्टिविटी बढ़े। लेकिन इसमें एक कैच है। समय प्रबंधन अक्सर उन कामों के लिए सूटेबल होता है जो रोजमर्रा के और प्रेडिक्टेबल होते हैं, जो ज्यादा क्रिएटिव थॉट नहीं मांगते, जबकि क्रिएटिविटी को मानसिक फ्रीडम और लचीलापन चाहिए। कड़ावी इस विचार को पेश करते हैं कि क्रिएटिविटी हमेशा मन मुताबिक नहीं आती। समय के मैनेजमेंट की बजाय वह सुझाव देते हैं कि हमें अपने मन को मैनेज करना चाहिए ताकि वो मेंटल स्थिति पैदा हो सके जिसमें क्रिएटिविटी थ्राइव कर सके। सोचिए, अगर आपके पास रोजाना एक स्केड्यूल हो जिसमें क्रिएटिविटी के लिए समय स्लॉट डेडिकेटेड हो, लेकिन सच तो यह है कि क्रिएटिविटी ऐसे काम नहीं करती। कड़ावी का की पॉइंट यहाँ यह है कि मानसिक स्थिति को काम के टाइप से मिलाना समय के कठोर मैनेजमेंट से ज्यादा प्रभावी है। क्या यह एक ताजगी भरी आइडिया नहीं है? कमेंट्स में बताएं कि क्या आपने कभी क्रिएटिव काम में टाइम मैनेजमेंट के साथ संघर्ष किया है? और याद रखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना हमें और इनसाइट्स लाने में मदद करता है। अब आइए जानते हैं कि कड़ावी कैसे मेंटल स्थितियों को मैनेज करने के लिए सुझाव देते हैं। चैप्टर दो, मानसिक स्थितियों को समझना। इस चैप्टर में कड़ावी मानसिक स्टेट्स के विचार को पेश करते हैं और बताते हैं कि यह कैसे हमारी प्रोडक्टिविटी को इम्पैक्ट करते हैं। वह समझाते हैं कि कुछ मानसिक स्टेट्स कुछ कार्यों के लिए बेहतर होती हैं, उदाहरण के लिए, ब्रेनस्टॉर्मिंग के लिए एक लूज और खुली मानसिक स्थिति चाहिए, जबकि फोकस्ड वर्क के लिए, जैसे कि लिखाई या डिजाइनिंग, एक गहरी और संजीदा स्टेट की ज़रूरत होती है। कड़ावी हर स्थिति को हमारे मन के एक गियर के रूप में डिस्क्राइब करते हैं। जैसे एक कार में अलग अलग गियर्स होते हैं अलग अलग स्पीड और रास्तों के लिए, वैसे ही हमारे मन में अलग अलग गियर्स होते हैं अलग अलग कामों के लिए। वह हमें प्रोत्साहित करते हैं कि हम यह रिकॉग्नाइज करें कि कौन सा मेंटल गियर किस काम के लिए सूटेबल है और उसी के अनुसार एक्ट करें। कमेंट्स में बताएँ कि क्या आपने कभी गलत मेंटल गियर में अटकने का एक्सपीरियंस किया है और हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए गए सपोर्ट लिंक को चेक करें अगर आप हमें इसी तरह का कंटेंट बनाने में मदद करना चाहते हैं। चैप्टर तीन, दिन की डिजाइन मानसिक स्थितियों के अनुसार। आगे बढ़ते हुए कड़ावी बताते हैं कि कैसे अपने दिन को मानसिक स्टेट्स के अनुसार डिजाइन करना चाहिए। वो इस बात पर जोर देते हैं कि कार्यों को इस तरह से अरेंज किया जाए कि हमारे एनर्जी और मानसिक स्पष्टता का नेचुरल फ्लो बने रहे। उदाहरण के लिए, अगर आप सुबह में ज़्यादा अलर्ट महसूस करते हैं तो उस समय फोकस्ड वर्क के लिए अच्छा है, जैसे कि समस्या हल करना या महत्वपूर्ण थिंकिंग टास्क्स। यहाँ उद्देश्य एक सख्त स्केड्यूल का पालन करना नहीं है, बल्कि अपनी मानसिक एनर्जी का ध्यान रखना और इसे समझदारी से यूज करना है। कड़ावी बताते हैं कि इस तरह की प्लानिंग से आप बर्नआउट से बच सकते हैं, क्योंकि आप अपने दिमाग को तैयार हुए बिना परफॉर्म करने के लिए मजबूर नहीं कर रहे हैं। अपने दिन को इस तरह स्ट्रक्चर करना कि आप अपने नेचुरल मेंटल रिदम के साथ तालमेल में रहें, यही असली माइंड मैनेजमेंट है। चैप्टर चार, फ्लो की शक्ति। अब दोस्तों, हम इस बुक के सबसे महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट पर पहुँचते हैं, फ्लो। आपने पहले भी इसके बारे में हर्ड किया होगा। फ्लो वह स्थिति है जिसमें आप पूरी तरह उस काम में डूब जाते हैं जो आप डूइंग कर रहे हैं और समय का एहसास डिसअपियर हो जाता है। के लिए फ्लो एसेंशियल है क्योंकि ये हमें बिना किसी बाधा के हमारे सबसे गहरे आइडियाज तक पहुँचने देता है। लेकिन बात यह है कि फ्लो में गेट करना आसान नहीं है। इसके लिए सही कंडीशंस और मानसिकता की ज़रूरत होती है, जो हमें फिर से माइंड मैनेजमेंट के कॉन्सेप्ट पर लाता है। कड़ावी सुझाव देते हैं कि उन गतिविधियों के लिए डेडिकेटेड टाइम अलग रखें जो फ्लो में पहुँचने में मदद करती हैं, चाहे वह रीडिंग हो, ध्यान लगाना हो या बस अपने विचारों के साथ अकेले रहना हो। मुख्य बात यह है कि इंटरप्शंस को खत्म करना और एक ऐसी जगह बनाना, दोनों मानसिक और फिजिकली, जहाँ आप पूरी तरह अपने क्रिएटिव काम में डूब सकें। कड़ावी यह भी बताते हैं कि फ्लो के साथ पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी है। इस स्थिति में पहुँचने में टाइम लग सकता है और कभी-कभी हम इसे कई प्रयासों के बाद ही अचीव कर सकते हैं।
लेकिन एक बार जब हम फ्लो में आ जाते हैं तो प्रोडक्टिविटी बूस्ट और क्रिएटिव इंसाइट्स अद्भुत हो सकते हैं। तो खुद को क्रिएटिविटी में फोर्स करने की बजाय हमें उन फ्लो के मोमेंट्स के लिए प्रयास करना चाहिए जहां क्रिएटिविटी नेचुरली आती है। क्या आपने कभी फ्लो एक्सपीरियंस किया है? कमेंट्स में बताएं। और अगर आपको ये इंसाइट्स पसंद आ रही हैं तो कृपया वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ शेयर करें। चैप्टर फाइव, क्रिएटिव प्रोसेस को अपनाना। इस चैप्टर में कड़ावी क्रिएटिव प्रोसेस को अपनाने की महत्ता पर बात करते हैं, जिसमें अक्सर डाउट, कोशिश और गलती के पल शामिल होते हैं। वो बताते हैं कि क्रिएटिविटी हमेशा पहले प्रयास में कुछ अद्भुत प्रोड्यूस करने के बारे में नहीं है। यह हमें बिना वरी किए एक्सपेरिमेंट करने की आज़ादी देने के बारे में है। वे प्रोडक्टिव प्रोक्रास्टिनेशन का विचार पेश करते हैं। जब हम मानसिक रूप से रेडी नहीं होते तो कभी-कभी अपने माइंड को भटकने देना या असंबंधित कामों में लगना लाभदायक होता है। इससे हमारे मस्तिष्क को विचारों को सबकॉन्शियसली प्रोसेस करने का मौका मिलता है, जो अक्सर बाद में क्रिएटिव ब्रेक थ्रूज लाता है। कड़ावी इसे क्रिएटिव प्रोसेस का एक वैल्यूएबल हिस्सा मानते हैं, जो नवाचार और समस्या हल करने के लिए महत्वपूर्ण है। तो प्रोक्रास्टिनेशन को नकारात्मक चीज के रूप में देखने की बजाय कड़ावी इसे प्रोसेस का हिस्सा मानने का सुझाव एनकरेज करते हैं, खासकर क्रिएटिव कामों में। विचारों को नेचुरल रूप से इवॉल्व करने के लिए जगह देकर हम ऐसे सॉल्यूशंस पा सकते हैं जिन्हें सख्त टाइम मैनेजमेंट के माध्यम से मजबूर नहीं किया जा सकता था। आप आमतौर पर प्रोक्रास्टिनेशन को कैसे संभालते हैं? हमें कमेंट्स में बताएं और याद रखें, अगर आप चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को चेक करें। चैप्टर छह, माइंड मैनेजमेंट के लिए आदतें बनाना। चैप्टर छह में कड़ावी उन आदतों को बनाने की अहमियत बताते हैं जो प्रभावी माइंड मैनेजमेंट को समर्थन देती हैं। वे बताते हैं कि ऐसी रूटीन्स बनाकर जो हमारे मानसिक वेलबींग को पोषण दें, हम ऐसी परिस्थितियां बना सकते हैं जिनमें क्रिएटिविटी फ्लरिश कर सके। ये आदतें बहुत बड़ी या जटिल नहीं होनी चाहिए, जैसे कि जर्नलिंग के लिए समय निकालना, ध्यान लगाना या दिन भर में नियमित ब्रेक्स लेना। कड़ावी यह भी जोर देते हैं कि हमारे शरीर और माइंड दोनों का ध्यान रखना जरूरी है, क्योंकि शारीरिक वेलबींग का हमारे मानसिक स्थितियों पर सीधा प्रभाव पड़ता है। इसका मतलब है नियमित एक्सरसाइज, पर्याप्त नींद लेना और स्ट्रेस को मैनेज करना जरूरी है। इनको प्राथमिकता देकर हम क्रिएटिव काम के मानसिक मांगों को बेहतर तरीके से संभाल सकते हैं। वे ये भी सलाह देते हैं कि अपने काम के एनवायरनमेंट को इस तरह डिजाइन करें कि डिस्ट्रैक्शंस कम हों, जिससे प्रोडक्टिव मानसिक स्टेट्स में आना आसान हो जाए। क्या आपके पास कोई ऐसी हैबिट्स हैं जो आपको मानसिक रूप से तेज रहने में हेल्प करती हैं?
कमेंट्स में हमारे साथ शेयर करें। और अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब परफेक्ट टाइम है। चैप्टर सेवन, स्ट्रक्चर में लचीलापन। कड़ावी मानते हैं कि एक स्ट्रक्चर होना ज़रूरी है, लेकिन फ्लेक्सिबल रहना भी उतना ही महत्वपूर्ण है। कठोर स्केड्यूल्स अक्सर हमारी क्रिएटिविटी को हिंडर कर सकते हैं। इसके बजाय वो टाइम ब्लॉक्स बनाने का सुझाव देते हैं जो हमें विशेष एक्टिविटीज़ पर ध्यान केंद्रित करने की अनुमति देते हैं। साथ ही हमारी मानसिक स्टेट के आधार पर कार्य बदलने की फ्लेक्सिबिलिटी भी देते हैं। उदाहरण के लिए, अगर आपने किसी क्रिएटिव कार्य पर काम करने की प्लान बनाई थी लेकिन मानसिक रूप से थकान महसूस हो रही है, तो आप हल्के टास्क पर स्विच कर सकते हैं और बाद में क्रिएटिव कार्य पर वापस आ सकते हैं जब आपका माइंड ताज़ा हो। इस तरह आप ऐसे स्केड्यूल में नहीं बंधते जो आपकी मानसिक स्टेट से मेल नहीं खाता। कड़ावी इस दृष्टिकोण को स्ट्रक्चर्ड फ्लेक्सिबिलिटी कहते हैं, जो प्लान और खुद को ज़रूरत के अनुसार अडेप्ट करने का संतुलन है। लचीलेपन से हम अपने मानसिक एनर्जी का सम्मान करते हैं और बेटर और अधिक अर्थपूर्ण कार्य प्रोड्यूस करते हैं। कड़ावी का मानना है कि यह हमारी माइंड मैनेजमेंट का असली की है। आप अपने दिन को कैसे स्ट्रक्चर करते हैं? नीचे कमेंट्स में अपने विचार साझा करें और इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना न भूलें। अगर आप और चैप्टर्स या किसी विशेष विचार पर गहराई से एक्सप्लोर करना चाहें तो मुझे लेट करें, मैं पूरी बुक को कवर करने तक कीप कर सकता हूं। चैप्टर एट, लेटिंग गो की कला। इस चैप्टर में कड़ावी अपेक्षाओं, परफेक्शन और तुरंत परिणाम की नीड को छोड़ने के महत्व पर चर्चा करते हैं। अक्सर हम खुद पर प्रेशर डालते हैं कि पहली कोशिश में ही फ्लॉलेस कुछ बना लें, खासकर क्रिएटिव प्रोजेक्ट्स में। लेकिन कड़ावी कहते हैं कि यह प्रेशर हमारी क्रिएटिविटी को स्टाइफल करता है। वो सुझाव देते हैं कि हर ड्राफ्ट, प्रयास या प्रोजेक्ट के वर्जन को एक क्रिएटिव यात्रा का स्टेप समझे, न कि अंतिम प्रोडक्ट। क्रिएटिविटी अन्वेषण और डिस्कवरी के बारे में है और कभी-कभी सबसे अच्छे आइडियाज तब आते हैं जब हम गलतियों को एम्ब्रेस करते हैं और खुद को असफल होने की अनुमति देते हैं। यह दृष्टिकोण न केवल स्ट्रेस को कम करता है, बल्कि एक ओपन और प्लेफुल माहौल बनाता है जहां नए आइडियाज का उदय हो सकता है। कड़ावी हमें निरंतर वैलिडेशन की आवश्यकता को छोड़ने और प्रोसेस पर ध्यान केंद्रित करने की एनकरेजमेंट देते हैं। ग्रोथ और प्रयोग को प्राथमिकता देकर हम ऐसा कार्य क्रिएट कर सकते हैं जो अधिक ऑथेंटिक और आखिरकार अधिक फुलफिलिंग हो। आप कितनी बार बिना परफेक्शन के लिए एम किए स्वतंत्र रूप से एक्सप्लोर करते हैं? कमेंट्स में हमें बताएं। और याद रखें, इस चैनल को सपोर्ट करने के लिए लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना हमें इस तरह का कंटेंट लाने में मदद करता है। चैप्टर नौ, ऊर्जा का प्रबंधन, सिर्फ समय नहीं। यहाँ कड़ावी एक महत्वपूर्ण पॉइंट उठाते हैं। प्रोडक्टिविटी केवल टाइम के बारे में नहीं है, ये एनर्जी के बारे में भी है। टाइम मैनेजमेंट ये नहीं समझाता कि हमारे एनर्जी लेवल्स दिन भर बदलते हैं, जो हमारे काम करने की क्षमता को इम्पैक्ट करता है। वो कहते हैं कि एनर्जी को मैनेज करके हम अधिक मीनिंगफुल काम कर सकते हैं, चाहे हम कितना भी टाइम दें।
कड़ावी एनर्जी मैनेजमेंट के लिए कई स्ट्रैटेजीज शेयर करते हैं, जैसे कि अपनी चरम एनर्जी अवधि को पहचानना और डिमांडिंग टास्क्स को उन समयों के साथ संरेखित करना। कुछ के लिए सुबह क्रिएटिव वर्क के लिए सबसे अच्छी होती है, जबकि दूसरों के लिए दोपहर या शाम प्रोडक्टिव हो सकती है। वे ब्रेक्स शेड्यूल करने, बर्नआउट से बचने और हाइड्रेटेड रहने का भी सुझाव देते हैं ताकि पूरे दिन स्थिर एनर्जी लेवल्स बनाए रखे जा सके। एनर्जी मैनेजमेंट पर ध्यान देकर हम बिना थके या मानसिक रूप से थके हुए क्रिएटिव चैलेंजेस का सामना करने के लिए बेहतर इक्विप्ड होते हैं। यह दृष्टिकोण दीर्घकालिक प्रोडक्टिविटी के लिए वाइटल है और माइंड मैनेजमेंट का महत्वपूर्ण हिस्सा है। आपका क्रिएटिविटी का चरम समय कब है? हमें कमेंट्स में बताएँ और अगर आपको ये इनसाइट्स उपयोगी लग रही हैं तो सब्सक्राइब और शेयर करना न भूलें। चैप्टर 10, आराम और रिकवरी की शक्ति। यहाँ कड़ावी जोर देते हैं कि आराम कोई विलासिता नहीं, ये क्रिएटिव वर्क के लिए जरूरी है। वो बताते हैं कि आराम और डाउन टाइम हमारे माइंड्स को ताज़ा करने में मदद करते हैं, जिससे हम काम पर रिटर्न करते समय अधिक प्रभावी और फोकस्ड रहते हैं। बिना आराम के हमारा माइंड थक जाता है और क्रिएटिविटी सफ़र करती है। वो नियमित ब्रेक्स अपनाने को प्रोत्साहित करते हैं, भले ही ये काउंटर प्रोडक्टिव लगे। कड़ावी बताते हैं कि हमारे कई बेस्ट आइडियाज तब आते हैं जब हम सक्रिय रूप से काम नहीं कर रहे होते, जब हम रिलैक्सिंग टहल रहे होते हैं या बस आराम कर रहे होते हैं। इसे वो इनक्यूबेशन कहते हैं, जहां माइंड विचारों पर सबकॉन्शियसली काम करता रहता है, जो अक्सर अचानक इनसाइट्स की ओर ले जाता है। अध्याय 10, अच्छी नींद का महत्व। कड़ावी यह भी सलाह देते हैं कि हमें अच्छी क्वालिटी की नींद लेनी चाहिए, क्योंकि यह मानसिक क्लैरिटी और ऊर्जा के लिए ज़रूरी है। सही आराम से हम किसी काम को नई पर्सपेक्टिव से देख सकते हैं, जो जटिल और क्रिएटिव चुनौतियों के लिए महत्वपूर्ण है। जब हम आराम को प्राथमिकता देते हैं, तो असल में हम लंबे समय में अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा रहे होते हैं। क्या आप भी अच्छे ब्रेक के बाद खुद को ज़्यादा प्रोडक्टिव महसूस करते हैं? कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और हाँ, आप हमें डिस्क्रिप्शन में दिए गए सपोर्ट लिंक से सपोर्ट कर सकते हैं। अध्याय 11, एक क्रिएटिव एनवायरनमेंट बनाना। इस चैप्टर में कड़ावी एक ऐसा वातावरण बनाने के महत्व पर चर्चा करते हैं जो क्रिएटिविटी को बढ़ावा देता है। एक अच्छी तरह से ऑर्गेनाइज्ड कार्यक्षेत्र जिसमें कोई डिस्ट्रैक्शंस न हो, मन के प्रबंधन में बड़ी डिफरेंस ला सकता है। कड़ावी सुझाव देते हैं कि क्रिएटिव वर्क के लिए एक समर्पित एरिया बनाएं जहां आप आराम और इंस्पिरेशन महसूस करें। इसमें प्लांट्स, प्राकृतिक रोशनी या बैकग्राउंड म्यूजिक जैसे चीजें भी हो सकती हैं, यदि वो आपको ध्यान केंद्रित करने में मदद करती हैं। वो डिजिटल डिस्ट्रैक्शंस को कम करने के लिए भी कहते हैं, जैसे अनावश्यक नोटिफिकेशंस बंद करना या सोशल मीडिया पर स्क्रीन टाइम को सीमित करने वाले ऐप्स का उपयोग करना।
ऐसा वातावरण बनाकर जो फोकस का समर्थन करता है, हम अपने क्रिएटिव काम में गहराई से डाइव कर सकते हैं बिना बार बार इंटरप्शन से खींचे जाने के। एक और महत्वपूर्ण पहलू है प्रेरणादायक सामग्री से खुद को घेरना, चाहे वो बुक्स, कला या वो वस्तुएँ हों जो क्रिएटिविटी को प्रेरित करती हैं। कड़ावी मानते हैं कि हमारे आसपास का वातावरण हमारे माइंडसेट को प्रभावित करता है, इसलिए एक ऐसा वर्क स्पेस होना जो शांति और क्रिएटिविटी को बढ़ावा देता है, बहुत डिफरेंस ला सकता है। क्या आपके पास भी कोई पसंदीदा सेटअप है क्रिएटिव काम के लिए? अपने सेटअप के आइडियाज कमेंट्स में साझा करें और जुड़े रहने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें। अध्याय बारह, अपनी क्रिएटिव रिदम पाना। अंत में कड़ावी अपनी क्रिएटिव रिदम को पहचानने और उसका सम्मान करने के महत्व पर बात करते हैं। क्रिएटिविटी एक जैसा नहीं होती। हर किसी का अपना अनोखा पैटर्न और रिदम होता है जो उसके लिए सबसे अच्छा काम करता है। कुछ लोगों के लिए क्रिएटिविटी रात में बेहतर होती है, जबकि कुछ लोगों को सुबह में ज़्यादा प्रोडक्टिव महसूस होता है। कड़ावी अलग अलग रूटीन्स आजमाने की एनकरेजमेंट देते हैं ताकि हम अपने प्राकृतिक क्रिएटिव एनर्जी के साथ तालमेल बिठा सकें। वो कंसिस्टेंसी के महत्व पर भी जोर देते हैं। जब हम अपने चरम समय में नियमित रूप से काम करने का प्रैक्टिस करते हैं, तो क्रिएटिविटी अधिक विश्वसनीय और आसान हो जाती है। अपनी रिदम को समझकर और उसका सम्मान करके हम अपने मन का प्रबंधन बेहतर तरीके से कर सकते हैं और प्रोडक्टिविटी को अधिकतम कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये था एक पूरा जर्नी माइंड मैनेजमेंट के बारे में जो Time Management से अलग है और इसमें आपके क्रिएटिव पोटेंशियल को अनलॉक करने के लिए एक्शनेबल रणनीतियाँ हैं। कमेंट्स में बताएँ कि किस बात ने आपको सबसे ज़्यादा रेजोनेट किया और अगर आप ऐसे और बुक समरीज देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। आपकी सपोर्ट हमारे लिए महत्वपूर्ण है और हम HindiMindBytes पर आपके लिए ऐसे ही वैल्यूएबल कंटेंट लाते रहेंगे।